बहुत इंतजार के बाद Realme उसका नंबर सीरीज इंडिया में लॉन्च कर दिया है, Realme ten Pro और Realme ten Pro Plus। आज इस वीडियो में Realme ten Pro five G के बारे में बात करूंगा, क्या क्या कमियां हैं और क्या क्या अच्छाइयां है, यानी कि Realme ten Pro का प्रोस एंड कॉन्स के बारे में बात करूंगा। अगर आप ये फोन बाय करने के लिए जा रहे हो, आप लोगों को पता रहना चाहिए इस फोन में क्या क्या कमियां हैं और क्या क्या अच्छाइयां है। मेरा काम है बस आप लोगों को बता देना। सबसे पहले कुछ अच्छा पॉइंट के बारे में बात करते हैं और लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा इस फोन का क्या क्या कमियां है। सबसे जो अच्छा रीजन है जिसके वजह से इस फोन को बाय करना चाहिए वो है इसका डिजाइन। दमदार डिजाइन है, बहुत सारे लोगों को इसका डिजाइन पसंद आएगा। फ्लैट एजेस है, लाइट वेट फोन है, कॉम्पैक्ट फोन है, बैक साइड की तरफ ग्लॉसी पैनल देखने को मिलता है, बहुत सारे कलर का कॉम्बिनेशन दिया है, ज्यादातर लोग पसंद करेगा और ऐसा डिजाइन मार्केट में अभी चल रहा है तो इसके वजह से बहुत सारे लोग पसंद करेगा, बहुत सारे लोग खरीदेगा भी। इसका डिजाइन देखकर फास्ट लुक में ही बहुत सारे लोग पसंद कर लेगा। दूसरा रीजन इसका processor, Qualcomm Snapdragon six ninety five five G chipset देखने को मिलता है। फाइव जी अभी इंडिया में लॉन्च हो चुका है, हर जगह में कुछ ही दिनों में अवेलेबल हो जाएगा, तो उसके वजह से ज्यादातर लोग फाइव जी फोन खरीदेगा। ये एक प्लस पॉइंट है Realme ten Pro का, क्योंकि बहुत सारे फोन तो अभी फोर जी के साथ भी लॉन्च हो रहा है, तो यहाँ पे Realme अच्छा काम किया है फाइव जी फोन लॉन्च करके। तीसरा रीजन इसका बैटरी, फाइव थाउजेंड एम एच का काफी पावरफुल बैटरी मिलता है। फोन आने के बाद मैं आप लोगों को बता पाऊंगा कि इसका बैटरी सर्विस कैसा है, लेकिन Realme का अगर हिस्ट्री देखा जाए तो इसका बैटरी सर्विस काफी अच्छा रहा है। Realme ten Pro का बैटरी सर्विस भी काफी अच्छा रहेगा। तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर भी साथ में दिया है। फुल चार्ज होने के लिए लगभग डेढ़ घंटे से दो घंटा आराम से चला जाएगा। चौथा पॉइंट, इस फोन में एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, स्मूथ हो जाता है। अगर आप ज्यादा गेमिंग वगैरह करते हो, आप लोगों के लिए थोड़ा सा प्लस पॉइंट है। अब चलो कुछ माइनस पॉइंट के बारे में बात करते हैं जिसके साथ ये फोन लॉन्च हुआ है। सबसे पहला पॉइंट इसके कैमरा में, हाँ एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा दिया है, मुझे पता है काफी अच्छा कैमरा है, काफी अच्छा पिक्चर क्वालिटी आता है, लेकिन ना जो सेकेंडरी सेंसर टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दे दिया है, यार मेरे को हजम नहीं हुआ। अगर यहाँ पे अल्ट्रा वाइड सेंसर देता ना, बहुत सारे लोग इंप्रेस होता। अल्ट्रा वाइड से बहुत सारे लोग पिक्चर खींचता है। मैं खुद अल्ट्रा वाइड से इतना ज्यादा पिक्चर निकालता हूं क्या ही बताऊं। बहुत सारे सिचुएशन में अल्ट्रा वाइड का जरूरत है, लेकिन Realme यहाँ पे गायब ही कर दिया है अल्ट्रा वाइड सेंसर को, देना चाहिए था, वरना पिक्चर क्वालिटी अच्छा है। मेरा बस शिकायत यही है, अल्ट्रा वाइड सेंसर देना चाहिए था। दूसरा कमियां इसका डिस्प्ले, यहाँ पे I P S L C D panel दिया है दोस्तों। जब जब फोन में फाइव जी आएगा तब तब कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, इस बार डिस्प्ले में कर दिया है। यार एमोलेड डिस्प्ले में जो मजा आता है वो यार I P S में मजा नहीं है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो एमोलेड डिस्प्ले का कुछ अलग ही स्वैग है जो I P S में नहीं है। आप लोगों को कौन सा डिस्प्ले पसंद है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, एमोलेड या I P S comment box में बता देना। अगर आपको अल्ट्रावाइड सेंसर का कोई जरूरत नहीं है, I P S panel से आप लोग काम चला सकते हो, तो यार आप लोगों के लिए ये फोन बढ़िया है, ले सकते हो।
लेकिन अगर आप ज्यादा मूवी वगैरह देखते हो, ज्यादा वीडियो देखना पसंद करते हो नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम, हॉटस्टार में, या ज्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हो मेरे तरह, तो आप लोगों को ये फोन लेना नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, आपको मजा नहीं दे पाएगा वीडियो कंज्यूम में। ये मेरा ओपिनियन था, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ये फोन आप लोग बाई करोगे कि नहीं। मैंने जैसे कि बोला, ये दो रीजन अगर आप लोगों के लिए मायने नहीं रखता है, फोन बाई कर सकते हो, कड़क फोन है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक मचाते रहो।